Hello guys, welcome to best fantasy tips official YouTube channel. Guys आज हम बात करेंगे इस वीडियो में वुमेन सुपर स्मैश मैच की, Otago Sparks versus Auckland Hearts के बीच में जो होने वाला है वुमेंस का। टाइमिंग गाइस इसकी रहेगी तीन बज के चालीस मिनट पर, तो आप लोग बिल्कुल एक्टिव रहना। मेगा ग्रैंड लीग के लिए फिर से एक सॉलिड मैच। लास्ट तीन दिन से ओपन टीम क्लीन स्वीप कर रही है अच्छी खासी। ओपन ही दे रहा हूँ मैं टेलीग्राम पे, अगर आप लोग नए हो तो telegram channel ज्वाइन कर सकते हो हमारा। आ, और एक चीज़ गाइस यहाँ से बता दूँ कि इस वेन्यू पे जहाँ पर ये मैच है क्वींस टाउन न्यूजीलैंड, उसमें गाइस अभी तक सिर्फ एक टी ट्वेंटी मैच हुआ है, लेकिन इसलिए स्टैट्स को ज़्यादा आपको बताने के लिए है नहीं। लास्ट मैच में भी मैंने यही बोला था कल वाली वीडियो में, लेकिन जो मैंने आपको एडवाइस दी थी वो हंड्रेड परसेंट काम करी थी। आप जाके अभी भी वो वीडियो या वो रिजल्ट दोनों में से कुछ भी जाके देख सकते हो। अब गाइस यहाँ से मैच में वापस आते हैं अपन, तो पॉइंट्स टेबल की बात करेंगे। ओटागो स्पार्क्स गाइस इस सीज़न छः मैच खेले हैं, पाँच उसमें से जीती है। वहीं ऑकलैंड हार्ट्स ने चार खेले हैं, उसमें से दो जीती है। हेड टू हेड की बात करें उससे पहले बता दूं कि ये गाइस जहां मैच होने वाला है सुबह, वहां ये होम ग्राउंड है, वो है ओटागो स्पार्क्स वुमेंस का। गाइस होम ग्राउंड है उनका, लेकिन यहाँ पर ज़्यादा मैच हुए नहीं है, उनका भी ज़्यादा परफॉर्मेंस यहाँ पर है नहीं, एक ही मैच का परफॉर्मेंस है, वो मैं आपको यहाँ से बताऊंगा। उससे पहले इस वेन्यू पर देख लीजिए, दोनों ही टीम ने एक एक टी ट्वेंटी अपना यहाँ पर खेला है और दोनों ही हारे हैं उस मैच में। वेन्यू की बात करें तो Suzie Bates guys one of the best keeper, जैसा मैं आपको हर वीडियो में बताता हूँ, और अच्छा खासा परफॉर्मेंस देते हैं, कंसिस्टेंट भी हैं player most of the time. इस वेन्यू पे गाइस दूसरी पारी में इनकी टीम ने दूसरी पारी में ही बैटिंग करी थी इस वेन्यू पे, तो आप यहाँ से सब स्टेट समझ सकते हैं। सूजी बेट्स ने चौबीस किया है इस वेन्यू पे, पॉली इंग्लिश एक किया है, केटी मार्टिन चालीस सेकंड पारी में। गाइस आप लोगों को अभी तक की तीन वीडियो हो चुकी हैं, चार वीडियो हो चुकी हैं, सुपर स्मैश की तो शायद ज़्यादा ही हो गई हो वुमेंस की। मैं आपको कम इनके चार जो मैच हुए हैं अभी तक, सॉरी छः मैच हुए हैं ओटागो के, मैं आपको छः मैचों में मैंने यही बोला है और यही सही हुआ है कि केटी मार्टिन या पोली इंग्लिश दोनों में से कोई एक तगड़ा करेगा मैच में, हर मैच में दोनों एक साथ नहीं चलती है, मैं नोटिस कर रहा हूँ ये कुछ टाइम से, इसलिए। और आप जाके रिजल्ट भी देख सकते हो, स्कोर कार्ड भी देख सकते हो, तो दोनों एक साथ नहीं चल रही। आज जो सुबह वाला मैच था चार बजे, उसमें भी यही हुआ, उसमें भी पॉली इंग्लिश ने फिफ्टी करा, बढ़िया हाफ सेंचुरी अपनी करी, और उसमें केटी मार्टिन नहीं चली थी। तो दोनों एक साथ नहीं चल रही हैं, आप जाकर स्कोर कार्ड चेक कर सकते हो। स्मॉल लीग के लिए लेकिन केटी मार्टिन ही पिक रहती हैं, because most of the people इनका सिलेक्शन परसेंटेज भी हाई होता है। केट इब्राहिम का इस वेन्यू पे दो विकेट लिए, पहले बॉलिंग करते हुए विद द बैट ज़ीरो किया है।
कैटलिन ब्लेकली नौ किया है दूसरी पारी में। बेला जेम्स ने गाइस ज़ीरो, ओलिविया गेन सात, ईडन कार्सन पहली पारी में एक विकेट, एमा ब्लैक ने भी पहली पारी में एक wicket, Sophie Oldershaw leg spinner एक विकेट, मोली लो एक विकेट। अब गाइस ऑकलैंड की बता देता हूँ मैं आप लोगों को यहाँ से, उसके बाद अपन इंपॉर्टेंस डिस्कस करेंगे। ऑकलैंड हार्ट्स की तरफ से गाइस देख लीजिए, एना पीटरसन गाइस जो अभी तक खेल रही थी, नाइन्टी नाइन परसेंट कैप्टनसी सिलेक्शन जिनका था, right arm off break spinner, batting bowling दोनों करती थी, वो इस मैच में नहीं खेलेंगी बिकॉज स्क्वाड अभी अनाउंस हुआ है उसमें ये नहीं है। तो ओपनिंग कौन करेगा, लॉरेन डाउन और बेला आर्मस्ट्रॉन्ग। तो गाइस इस इनकी टीम में से सिर्फ दो ही प्लेयर्स ने यहाँ पर खेला है, तीन प्लेयर ने, उनके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। लॉरा डाउन ने गाइस पहली पारी में थर्टी किया, दूसरी पारी में नाइन्टी सेवन किया इस वेन्यू पे, मतलब क्या ही शानदार स्टैट है। केट पर्किंस, केटी पर्किंस पहली पारी में तेईस किया, दूसरी पारी में इक्कीस किया, थोड़ा सा अटकी है ज़रूर इस वेन्यू पे। और फ्रैंक जोनस जो स्पिनर है उन्होंने एक विकेट पहली पारी में निकाला है, एक विकेट दूसरी पारी में निकाला है। तो गाइस यहाँ पर अपने स्टैट्स जो हैं वो हो गए ख़त्म। अब बात आती है प्रैक्टिकल knowledge की। तो गाइस प्रैक्टिकल knowledge आपको जो ग्रैंड लीग में करना है मैं आपको यहाँ से बता देता हूँ। Suzie Bates one of the best, जैसा मैंने कहा, कैप्टन वाइस कैप्टन जी बहुत अच्छी option. Polly English, Katey Martin, ये दोनों में से एक कोई चलेगा, गारंटी है, आप इनमें से किसी एक को ही ट्राई कर सकते हो। अब ये आपके ऊपर डिपेंड है। केट इब्राहिम फिर से मुझे लग रहा है विकेट टेकर है, हर मैच में ही विकेट ले रही हैं कंसिस्टेंटली, तो कर सकती हैं और बैटिंग से भी कुछ कर सकती हैं। अदरवाइज गाइज यहाँ से जो मैंने आपको बताया है कि हेड टू हेड में, हेड टू हेड में गाइज चार मैच जीते हैं ओटागो ने, वहाँ ऑकलैंड हार्ट्स ने सोलह मैच जीते हैं आउट ऑफ इक्कीस गेम, एक मैच इनका अबंडन हो गया था। बीस गेम यानी जो हुए हैं उनमें से सोलह जीते हैं ऑकलैंड हार्ट्स ने। तो मुझे स्ट्रॉन्ग फीलिंग है कि ऑकलैंड हार्ट्स हो सकता है फिर से इनकी टीम को कोलैप्स कर सके, लेकिन देखते हैं क्या सिनेरियो हो सकता है, अपन पहले से इतना हंड्रेड परसेंट नहीं बता सकते हैं। फिर यहाँ से गाइस देख सकते हैं, इनकी टीम से बता देता हूँ आपको पहले ओटागो स्पार्क्स की तरफ से इंपॉर्टेंट कौन कौन है। Eden Carson right arm off break spinner जो है important, Sophie Oldershaw leg spinner important, small league में देख लेना, ग्रैंड लीग में वाइस कैप्टनसी बहुत अच्छी चॉइस है। मोली लो इंपॉर्टेंट। अब गाइस बॉलिंग इनकी तरफ से कौन करता है आप देख सकते हैं यहाँ से, Molly Lowe, Sophie Oldershaw, Emma Black, Eden Carson, ये गाइस मिलके चार ओवर डालते हैं, चार चार ओवर। तो गाइस हो गए आपके सोलह ओवर। अब गाइस बचे जो चार ओवर हैं वो चार ओवर गाइस केट इब्राहिम डाल सकती हैं, सुजी बेट्स भी एक आध ओवर डाल सकती हैं, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। फिर गाइस इनकी टीम के मैंने आपको इंपॉर्टेंट्स बता दिए हैं सारे। केटलिन ब्लेकली को ग्रैंड लीग में कैप्टन ज़रूर ट्राई करना, मुझे पूरा कॉन्फिडेंट है, मैं दो मैच से यही कह रहा हूँ कि ये अच्छा कर सकती हैं।
फिर गाइस ऑकलैंड हार्ट्स की तरफ से बता दें तो लॉरेन डाउन का जिस हिसाब से वैल्यू स्टेट्स है मेरे हिसाब से तो वाइस कैप्टनसी की बहुत अच्छी ऑप्शन है और plus Auckland head to head में भी काफ़ी ज़्यादा आगे ही है, आ, तो आप इनको वाइस कैप्टन स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो। फिर बेला आर्मस्ट्रॉन्ग जो है वो बॉलिंग भी करती है, तो एक आपके लिए अच्छी पिक रहेंगी, स्मॉल लीग हो ग्रैंड लीग हो। केट पर्किंस को थोड़ा एक्सपीरियंस है इस वेन्यू का। होली एडल्स्टन को गाइस वाइस कैप्टन ज़रूर ट्राई करना। लास्ट मैच थोड़ा सा ऑकलैंड हार्ट्स वुमेंस का ठीक नहीं गया था, लेकिन मुझे लग रहा है होली एडल्स्टन एक अच्छी प्लेयर है, बॉलर, बॉलर भी है, विकेट टेकर है, तो होली एडल्स्टन अच्छा कर सकती हैं। बाकी एरिन केली बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए रहेंगी। साची शहरी खेल रही है लास्ट दो मैच से, देखते हैं क्या परफॉर्मेंस देती हैं कल। Jess Prasad important experience player. Molly Penfold, Fran Jonas. Fran Jonas obviously important because leg spinner है और अच्छा खासा कर सकती है, कंसिस्टेंटली दोनों ही पारी में विकेट ले रही हैं इस, इस सीज़न। फिर गाइज यहाँ से आप देख सकते हैं इनकी तरफ से बॉलिंग कौन करता है, मेन मेन फ्रैन जोनस है, चार ओवर डालेंगी। फिर उसके बाद मोली पेनफोल्ड डालेंगी, सॉरी फ्रैन जोनस डालेंगी, जैस प्रसाद डालेंगी, होली एडल्स्टन डालेंगी और यहाँ से बेला आर्मस्ट्रॉन्ग और मोली पेनफोल्ड मिलके बाकी के ओवर डालेगी। साची शहरी अगर खेलेंगी तो साची शहरी भी दो ओवर बॉलिंग करा सकती हैं। इनकी तरफ से गाइस मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए यहाँ से यही रहेंगे जो मैंने आपको बताए हैं। आ, साची शहरी को अगर एक रिस्की टीम में आप ट्राई करना चाहो तो वाइस कैप्टन के रूप में ट्राई कर सकते हो। Otherwise Holly Eddleston, Bella Armstrong, Lauren Down और यहाँ से फ्रैन जोनस आपके लिए मोस्ट मस्ट हैव पिक आपके लिए होने वाले हैं। बाकी गाइस आई होप आप लोगों को वीडियो अवेलेबल लगी हो। अगर मुझसे थोड़ी सी कोई कमी रह गई हो एक्सप्लेनेशन में तो आप इस वीडियो के नीचे गाइस कमेंट कर देना एक, मैं आपको पूरी वैल्यू दे दूंगा। जो भी आपका क्वेश्चन होगा स्मॉल लीग ग्रैंड लीग किसी भी प्लेयर से रिलेटेड, तो मैं आपको उसका आंसर यहाँ पे कर दूंगा। आ, मैं एक छोटी सी इसमें वीडियो ऐड कर दूंगा, उसमें आपको हमारे telegram channel की लिंक बता दूंगा मैं कहाँ मिलेगी, प्लस जहाँ ये जो सारे apps हैं जहाँ पर हम खेलते हैं, हमारे मैक्सिमम यूज़र्स खेलते हैं। अगर आप चाहते हो कि फैंटेसी में स्मॉल लीग्स जो होती हैं, बिकॉज मेन अर्निंग का सोर्स वही होते हैं, ग्रैंड लीग में आप डेली प्रॉफिट में नहीं रह सकते हो, तो अगर आप स्मॉल लीग से प्रॉफिट निकालना चाहते हो तो मैं कहूँगा आप सेविंग्स के साथ खेलो अच्छी खासी, और यहाँ से इन apps पे खेलो जिन पे मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ। SPORTASY हो गया, 11Challengers हो गया, Vision11 हो गया, बैट बॉल हो गया, रियल 11। इन पे गाइस क्या है, लोएस्ट एंट्री फीस है, स्पेशली 11Challengers और SPORTASY पे सबसे लोएस्ट फीस है। और यहाँ पे गाइस बेनिफिट बहुत सारे हैं, सारे ही apps जो हैं जो अपनी क्रिकेट एसोसिएशन है, फेडरल क्रिकेट एसोसिएशन फैंटेसी की, उससे सारे अप्रूव्ड है। तो गाइस कोई दिक्कत की बात नहीं है, इंस्टेंट WITHDRAWAL है, सारे सेम फीचर्स आपको मिलेंगे। तो आप गाइस यहाँ पर खेलो। जब खेलते हो तो गाइस SignUp code हमारा ज़रूर यूज़ कर लेना BFTIPS रजिस्ट्रेशन करते वक्त, तो थोड़ा सा गाइस आपसे हमें भी सपोर्ट मिलता रहेगा। बाकी थैंक यू, कि अभी गाइस आप चैनल पर किसी भी वीडियो पर जाइए और गाइस आपको यहाँ पर ऊपर बटन दिख रहा होगा, ये वाला एरो दिख रहा होगा, इस पर गाइस आप क्लिक करेंगे तो आपको हमारे telegram channel की लिंक मिल जाएगी। प्लस स्पोर्ट्सी वगैरह जहाँ पर भी हम लोग खेलते हैं पूरी BFT FAMILY, वहाँ की लिंक आपको मिल जाएगी। अगर आपको वहाँ नहीं चाहिए तो आपको गाइस कमेंट सेक्शन में सबसे ऊपर मिल जाएगी। तो गाइस इसी के साथ आप एक सब्सक्राइब का बटन जो है यहाँ पर वो दबा देना, बेल का बटन भी दबा देना, लाइक कर सकते हो अगर आपको वैल्यूएबल लगा हो तो, और कमेंट भी कर सकते हो। Thank you for watching the video. Bell ज़रूर दबा देना ताकि नेक्स्ट वीडियो जो आए हो सकता है आपके बहुत ज़्यादा काम की हो। Thank you.